तीन दिन इस चीज का सिर्फ आधा चम्मच दूध में उबाल कर पी लो। पूरी जिंदगी कमर का दर्द, घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द और हड्डियों और दांतों की कमजोरी कभी नहीं होगी। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसे चमत्कारिक नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर के हर प्रकार के दर्द से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों यदि आपको पहले से घुटनों का दर्द है, जोड़ों का दर्द है, कमर का दर्द है या गठिया का दर्द है, तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए, क्योंकि यदि आप तीन दिन इस नुस्खे का सेवन कर लेते हैं तो चाहे आपके शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द हो वो जड़ से खत्म हो जाएगा। और यदि आप लगातार इसे दस दिन तक ले लेंगे तब आपको जीवन में कभी भी जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, गठिया का दर्द, बाई बादी का दर्द या शरीर का किसी भी तरह का कोई भी दर्द नहीं होगा और आपके शरीर की हड्डियां वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी। आपको दांतों से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा। इतना चमत्कारिक इस नुस्खे का रिजल्ट है और इतना चमत्कारी है ये नुस्खा। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से आपके शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति, इम्यून पावर बहुत अधिक बढ़ जाएगी, जिससे आप बहुत तरह के रोगों से बचे रहेंगे और आपको कोई भी रोग नहीं लगेगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि इस जो नुस्खा है ये, इसको बनाने की मुख्य सामग्री क्या है। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने की जो मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों ढाक की कणी। दोस्तों हमारे यहाँ पर इसको ढाक की कणी के नाम से बोलते हैं, आपके वहां पर शायद किसी और नाम से बोलते होंगे। लेकिन आप यदि किसी भी पंसारी के पास जाएंगे और उनको बोलेंगे कि हमें डाक की कणी चाहिए तो वो आपको साथ के साथ दे देगा। और ये कोई अधिक महंगी चीज भी नहीं है, सिर्फ पांच रुपए का नुस्खा है दोस्तों। और ये पांच रुपए का नुस्खा आपके शरीर के हर तरह के दर्द का जड़ से सफाया कर देगा। दोस्तों जब कोई प्रेग्नेंट लेडी की डिलीवरी होती है तो डिलीवरी के बाद में ये ढाक की कनी उस प्रेग्नेंट लेडी को खिलाई जाती है, दूध वगैरह में दे, देकर या फिर सांदा वगैरह बनाकर, ताकि जो उनके शरीर में कमजोरी आ गई है डिलीवरी के बाद वो कमजोरी ना रहे और ना ही उनको हड्डियों का दर्द हो या किसी प्रकार का कोई भी दर्द हो, क्योंकि डिलीवरी के बाद back pain होने की संभावना बहुत अधिक रहती है और एक शरीर में कमजोरी आ जाती है। ये ढाक की कनी उन सब का इलाज कर देती है। और दोस्तों यदि आप इस नुस्खे को लगातार लेंगे तब आपके शरीर में भी जबरदस्त ताकत आ जाएगी, आपका शरीर अंदर से मजबूत बन जाएगा, अंदर से फौलादी बनेगा। दोस्तों एक तो बॉडी होती है बाहर से दिखावटी, एक होता है शरीर अंदर से मजबूत। यदि आप इस ढाक की कनी का सेवन करते हैं तो इससे आपका शरीर अंदर से मजबूत होगा।
शरीर थुलथुला नहीं बनेगा बल्कि अंदर से स्ट्रोंग होगा। आपकी रोगों से लड़ने की शक्ति बहुत अधिक हाई होगी। कैल्शियम का खजाना है ये, आपको हड्डियों और दांतों के रोग नहीं होंगे। तो चलिए दोस्तों बताते हैं कि इस नुस्खे को आपने बनाना कैसे है। दोस्तों इसके लिए जो तीन सामग्री आपको चाहिए, पहली चाहिए daakkikani, उसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं। दूसरी चाहिए आपको एक चम्मच गाय का घी। दोस्तों गाय के घी के फायदों के बारे में आप जानते ही हैं, वो बताने की जरूरत नहीं है। तीसरी सामग्री है दूध, वो आपको गाय का दूध ही लेना है। दूध के फायदे भी आप जानते ही हैं। तो ये तीन सामग्री इसके लिए चाहिए। तो आइए जानते हैं कि इसको आपने बनाना कैसे है। दोस्तों सबसे पहले आपने एक बर्तन लेना है और उसको गैस पर रख देना है। अब उसमें आपने एक चम्मच शुद्ध गाय का घी डालना है, जैसे कि ये हमने डाल दिया। अब उसमें आपने आधा चम्मच daakkikani का डालना है, जैसे कि ये हम डाल रहे हैं। अब आपने उस घी में इस daakkikani को अच्छी तरह से भून लेना है, जैसे कि ये हम भून रहे हैं। अब आपने इसमें डालना है एक गिलास गाय का दूध, जैसे कि ये हमने डाल दिया। अब आपने दोस्तों इसको तीन उबाल देने हैं, जैसे कि ये हम दे रहे हैं। और यदि आप अपने स्वाद के लिए इसमें मिश्री मिलाना चाहें तो मिला सकते हैं, जैसे कि हमने इसमें मिश्री डाल दी, क्योंकि मुझे मिश्री के साथ इसका अच्छा टेस्ट आ जाएगा। लेकिन आपको इसका आधा चम्मच से अधिक सेवन नहीं करना है, ना ही इस दूध में डालना है, क्योंकि इसका स्वाद तलख होता है, तब आपको ये अधिक तलख लगेगा। इसलिए आप अगर मिश्री डालेंगे तो इसका आपका टेस्ट बन जाएगा। जैसे कि मैं इसको मिश्री डाल के ले रहा हूँ और मैं ऐसे ही इसको लेता हूँ मिश्री डाल के, ताकि टेस्ट भी बना रहे और जो इसने काम करना है वो ये अपना काम भी कर दे। लेकिन यदि आपको डायबिटीज की बीमारी है तब आपने इसमें मिश्री का प्रयोग नहीं करना है, फिर आपने विदाउट मिश्री को ही इसको बनाना है। अब आपने इसको तीन उबाल देने हैं, जैसे कि ये हमारे तीन उबाल आ गए। अब आपने गैस को बंद कर देना है और इस दूध को एक गिलास में डाल देना है। दोस्तों आपने इसको छानना नहीं है, बिना छाने ही इसका प्रयोग करना है, जैसे कि हमने एक गिलास में डाल दिया। अब आपने इसका सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करना है, यानी कि आपने इसको बासी मुंह हर दिन पीना है। और दोस्तों यदि आप तीन दिन इसका सेवन करते हैं तो तीन दिन में ही आपके शरीर का हर तरह का दर्द बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। इसके बाद ना तो आपको कभी कमर का दर्द होगा, ना जोड़ों का दर्द होगा, ना गठिया का दर्द होगा, ना बाईबादी या घुटनों का दर्द होगा। आपका हर तरह का दर्द जड़ से खत्म हो जाएगा। इसके साथ में आपके शरीर की हड्डियां भी वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी, आपके दांत मजबूत हो जाएंगे, क्योंकि ये कैल्शियम का खजाना है और कैल्शियम की कमी को भी पूरा करता है। और आप सौ साल तक बिल्कुल स्वस्थ जिएंगे। आपके शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी, जिससे कोई भी बीमारी आपके आसपास नहीं आएगी और आप हमेशा स्वस्थ जीवन जिएंगे। तो दोस्तों आप इस daakkikani का प्रयोग करके अपने शरीर को आज ही स्वस्थ बना लें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।